जो लोग हैं लो, देश के लोग सोचते कैसे हैं, उन सबके ऊपर स्टडी करके ही तो प्लांट किया जाएगा। जब आप किसी को प्लांट करते हैं तो आप पूरा का पूरा कहते हैं इन्वेस्टिगेट और एनालिसिस करते हैं। तो एनालिसिस में यही है कि चार बच्चों को अगर वो लेके जाती है तो जेल भेजना सरकार के लिए मुश्किल होगा, क्योंकि उसके साथ चार बच्चे हैं, साथ में सिंपैथी बनेगी, साथ में हिंदू धर्म को अपनाने की वो जब बात करेगी तो हिंदू के जो कहते हैं ठेकेदार बनते हैं, जो भी कहते हैं पार्टीज हैं, वो उसकी तरफ आ जाएंगी। ये सारी की सारी स्टडी यही तो कहती है और सब सही तो हो रहा है। आप खुद सोचिए कि एक लेडी इलीगल माइग्रेंट हमारे देश में होती है, हम उसको डिपोर्ट नहीं करते, हम उसको जेल नहीं भेजते, हम सिर्फ बात क्या करते हैं, प्यार की मारी बेचारी। अरे प्यार की मारी बेचारी, उसको पूरी दुनिया में और कोई प्यार करने वाला नहीं मिला। हमारे जो दो दो देशों के अंदर प्रॉब्लम्स चल रही हैं वहीं पर उसको प्यार करने वाला मिला, और वो प्यार करने वाला मिला जिसका कोई बैकग्राउंड नहीं है। तेरह हजार रुपये नौकरी करने वाला आदमी वो छः लाख की कहते हैं टिकटें खरीदती है ट्रैवल करते हुए, उसके पास पैसे की कमी नहीं, वो खूबसूरत है। सचिन मीणा उसके साथ कहीं भी स्टेटस से उसका मैच नहीं करता। आने वाले पाँच दस साल बाद वो अगर कोई भी ऐसी एक्टिविटी एक्टिविटी करेगी जो देश के विरुद्ध हो तो सचिन मीणा जैसे लोग उसको नहीं रोक पाएंगे। सचिन मीणा की कहते हैं कोई हैसियत नहीं है कि उस लेडी को वो किसी तरीके से भी रोक सके। मैं मर जाऊंगी, मैं नहीं जाऊंगी, मैं जेल में ज़िंदगी भर काट दूंगी, मैं इसी आदमी के साथ जीऊंगी, इसी आदमी के साथ मरूंगी। ये सारी मोहब्बत चार बच्चों की जो माँ है अपने Ghulam haider जैसे हस्बैंड को डिच कर रही है। क्या दिखता नहीं कि Ghulam haider जैसे इंसान दुबई में जाकर कमा कमा कर उसको पैसा भेज रहे थे और वो उसी पैसे से प्रॉपर्टी खरीद रही थी। वो इंसान कितना शरीफ होगा अगर हम रियलिटी में चले जाएं, हम ये मान के चलें कि ये प्यार मोहब्बत का ही मामला है, तो क्या प्यार मोहब्बत के मामले में अडल्ट्री, डिच करना, बेवकूफ़ बनाना, ठगना, ये सब कुछ नहीं है? क्या उस लेडी की अपनी प्रॉपर्टी थी जिसको उसने बेचा? क्या उस लेडी के पास अपने पैसे थे जिस पैसे से उसने ट्रैवल किया, दुबई आई और सब कुछ किया? वो लेडी ये बोलती है कि मैं अनपढ़ हूँ, उसके बावजूद वो कंप्यूटर को इतना अच्छा ऑपरेट कर लेती है, इतनी अच्छी लैंग्वेज बोल लेती है। क्या हिंदू धर्म को अपनाना इतना आसान है कि वो सुबह से लेकर शाम तक जितने भी मीडिया में इंटरव्यूज देती है, हर मीडिया में इंटरव्यू देने के बावजूद उसके मुंह से एक उर्दू का शब्द नहीं निकलता। और सबसे बड़ी बात यह भी है कि वो लेडी बोलती है कि मैं अनपढ़ हूँ, हमारे समाज में औरतों को दबा के रखा जाता है, जबकि अगर आप उसका व्यवहार देखेंगे, आप रियलिटी समझने की कोशिश करेंगे तो वो लेडी अपने देश pakistan के अंदर अपने हस्बैंड से लिए हुए पैसे से एक प्रॉपर्टी बनाती है, फिर उस प्रॉपर्टी को डिस्पोज करती है, बेचती है, वहाँ से पैसा इकट्ठा करती है, पैसा इकट्ठा करके दुबई जाती है, दुबई जाकर फिर वो पोखरा आती है, उस आदमी से शादी करती है जो कि इलीगल मैरिज है, और फिर वो हिंदुस्तान आती है। जब हिंदुस्तान में पकड़ी जाती है और पुलिस की इन्वेस्टिगेशन में पता चलता है कि उसके पास कई पासपोर्ट हैं, कई मोबाइल्स हैं, कई सिम्स हैं, ये सारी बातें अपने आप में साफ बताती हैं कि ये लेडी कहीं ना कहीं प्लांटेड है। और मुझे ऐसा लगता है इस लेडी को डिपोर्ट नहीं करना चाहिए। डिपोर्ट हमेशा उन लोगों को किया जाता है जो हमारे देश में फ्लाइट के द्वारा आते हैं, उनके पास किसी तरीके के वीज़ा या कोई और प्रॉब्लम्स होती हैं या उनके पास कोई इन्फॉर्मेशन उन्होंने गलत दी होती है। यहाँ पे तो ये लेडी पूरी प्लानिंग करके तीन चार साल 2020 से वो ट्रैप कर रही है, कहते हैं उस सचिन मीणा को। सचिन मीणा की कोई एजुकेशन नहीं है, कोई बैकग्राउंड नहीं है, कोई फैमिली बैकग्राउंड नहीं, कोई फाइनेंशियल स्टेटस नहीं है। ऐसे में उसको ट्रैप करना कहाँ मुश्किल था। देखिए, इसमें कोई दो राय नहीं कि कोई लेडी अगर किसी आर्मी ऑफिसर या किसी हनी ट्रैप हो रहे हैं, हनी ट्रैप में आर्मी ऑफिसर्स को कहते हैं ट्रैप किया जाता है, लेकिन ट्रैप करने के बाद एक लिमिटेड तक इंफॉर्मेशन लेने के बाद उसको छोड़ दिया जाता है, क्योंकि उन लोगों के ऊपर ऑलरेडी उनके डिपार्टमेंट, उनके पुलिस, उनके इंटेलिजेंस की नज़र होती है। सचिन मीणा जैसे लोग सिर्फ और सिर्फ एक कहते हैं पपेट बॉय हैं कि इनके द्वारा आप हिंदुस्तान में एंट्री कर गए हैं। कौन कहता है कि कहते हैं उसके साथ वो रहेगी? आज कहते हैं वो अपने हैदर, Ghulam haider को कहते हैं हस्बैंड को डिच कर रही है। अब ये भी नहीं पता कि Ghulam haider को डिच कर रही है, Ghulam haider भी इस पूरी स्टोरी के अंदर कहीं प्लांटेड है और ये लोग मियाँ बीवी ने एक स्टोरी बनाकर इस कहते हैं हमारे पूरे देश को बेवकूफ़ बनाया हो। देखिए, मैं मानता हूँ, हमारा देश भी ये मानता है कि हम लोग प्यार के कहते हैं पक्षधर हैं, हम प्यार के कहते हैं विरुद्ध नहीं हैं। हम लोग किसी लेडी की आंखों में आंसू देखने के बाद उसके पीछे की सच्चाई को भी भूल जाते हैं, उस, उसके पीछे के झूठ को भी भूल जाते हैं। हम सिर्फ उसके आंखों में जो आंसू भरा उसके के आसपास घूम के रह जाते हैं। ये सॉफ्ट हार्टेड होने की वजह से हम 50 साल से पड़ोसी देश की जो कहते हैं रणनीतियां हैं, जो उनकी, जो हमारे देश के अंदर सुबह से लेकर शाम तक प्रोपेगेंडा कर रहे हैं, हमारे देश के अंदर लव जिहाद चला रहे हैं, हमारे देश के अंदर जगह जगह आतंकवादी गतिविधियां कर रहे हैं, वो सब हो ही इसी वजह से रही हैं क्योंकि हम लोग सॉफ्ट हार्टेड हैं। हम लोग कहते हैं अरे ये तो बहुत अच्छी बात है, कोई मुस्लिम लेडी आके हमारे देश में कहते हैं हिंदू लड़के से शादी कर रही है। ठीक है, आप सॉफ्ट हार्टेड हो जाइए, लेकिन सॉफ्ट हार्टेड होने के बावजूद आपको अपने देश के प्रति भी तो सोचना होगा। पहले हमारे देश में होता था कि कुछ भटके हुए मुस्लिम लड़के लड़कियों से शादियां करके लव जिहाद के नाम पर कहते तकलीफ दे रहे थे। ठीक है, जैसे ही वो एक्सपोज होने लगे, अब एक नई स्टोरी चल गई कि pakistan से लड़कियां आएंगी और वह हमारे देश के लड़कों को कहते हैं किसी तरीके से बरगलाएंगी। और कौन लड़के? क्या कोई पढ़ा लिखा समझदार लड़का ऐसी हरकत करेगा? नहीं। सचिन मीणा जैसे लोग, ऐसे हमारे देश के अंदर कितने सचिन मीणा जैसे लोग हैं जिनकी शादियां नहीं हो पाती, जो हमारे समाज में ऐसे कितने पुरुष हैं जिनको कहते हैं शादियों की लड़कियां नहीं अवेलेबल। ऐसे समाज के अंदर अगर कोई pakistan से खूबसूरत लड़की आकर एक उसको कहते हैं ट्रैप करे, आने वाले 5-10 साल बाद वो अगर कोई भी ऐसी एक्टिविटी, एक्टिविटी करेगी जो देश के विरुद्ध हो, तो सचिन मीणा जैसे लोग उसको नहीं रोक पाएंगे। सचिन मीणा की कहते हैं कोई हैसियत नहीं है कि उस लेडी को वो किसी तरीके से भी रोक सके। तो ऐसे सचिन मीणा जैसे ही लोग कहते हैं इनके सॉफ्ट टारगेट होते हैं। और मुझे ऐसा लगता है कि इसके पीछे बहुत डेप्थ इन्वेस्टिगेशन करनी चाहिए। और एक सबसे बड़ी बात, वो नेपाल आती है, नेपाल आके सचिन मीणा से बात करने के लिए वहाँ की नेपाली लेडीज़ को वो किसी तरीके से बरगलाकर उनसे हॉटस्पॉट लेती है। हॉटस्पॉट्स लेने के लिए क्योंकि उसको कहते हैं इंटरनेट पे बात करनी थी। ये अपने आप में बहुत संगीन कहते हैं इन्वेस्टिगेशन, मतलब बहुत डेप्थ में जाना पड़ेगा कि उसने ऐसा क्यों किया, क्योंकि उसके पास अपने सिम थे, अपने मोबाइल थे, वो तो अपना हॉटस्पॉट ले सकती थी। वो जिस होटल में ठहरती उस होटल से हॉटस्पॉट ले सकती थी। शायद उसने अपने आप को एजेंसी से बचाने के लिए हॉटस्पॉट लेकर सचिन मीणा से बात की होगी, क्योंकि जब उसको देश में आना था तो देश में आने के लिए सचिन मीणा से जो कन्वर्जेशंस हो रही होंगी वो बहुत सीक्रेट कन्वर्जेशंस हैं, क्योंकि नेचुरली अगर वो पकड़ में पहले आ जाती तो उसके ऊपर इंटेलिजेंस की नज़र पड़ जाती और इन्वेस्टिगेशन के द्वारा पता लगाया जा सकता था कि ये वहाँ की जासूस है या नहीं। तो उसने वो कन्वर्जेशन ना पकड़ में आए, वहाँ की नेपाली लेडीज़ को एक तरीके से ट्रैप किया और उनसे कहते हैं हॉटस्पॉट लिया। जो लेडी अनपढ़ हो, pakistan जैसे समाज में पली बड़ी हो, हुई हो, जिसके हस्बैंड एक छोटी सी नौकरी करके वहाँ से पैसा भेजते हैं, वो इतना बड़ा कहते हैं गेम प्लान अकेले तो नहीं कर सकती। हमें ऐसा लगता है कि उसके पीछे इंटेलिजेंस एजेंसीज का तो हाथ है ही, क्योंकि दुबई जाना, दुबई से नेपाल आना और नेपाल से फिर अपने हस्बैंड को हॉटस्पॉट लोगों के लेकर ट्रैप करके लोगों को उनके हॉटस्पॉट लेके बात करना, ये सारी चीज़ें हमेशा और कहते हैं इशारा कर रही हैं कि कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ ऐसा फिश है जिससे इसको क्लीन चिट तो नहीं दी जा सकती। और सबसे बड़ी बात यह कि उसकी शादी इलीगल है। भाई जब Ghulam haider ने, कल मैं जब टीवी चैनल्स पे था तो टीवी चैनल्स पे हमारी आमने सामने बात हो रही थी, कहते हैं seema haider से और Ghulam haider से, तो उनसे जब बात हुई तो Ghulam haider ने कहा मैंने आपको डाइवोर्स नहीं दिया। तो उसने कहा कि मैंने आपसे डाइवोर्स लिया था, आपने दिया नहीं, मैं अब दोबारा बोलती हूँ निकाह कहते हैं तलाक तलाक तलाक। तो हिंदुस्तान में तो ये तीन तलाक कब के ख़त्म हो चुके, मोदी जी ने कब के ख़त्म कर दिए हैं, तो ये वैसे ही वैलिड नहीं है। तो इसका मतलब उसके पास अगर कोई सच्चा कोई ऐसा पेपर होता जो वैलिड पेपर होता तलाक का, तो वो साथ में लेके आई होती और वो आज दिखा रही होती मीडिया को कि देखो जी मेरा वैलिड पेपर है, मेरा तलाक Ghulam haider से हो चुका है और मैंने पोखरा में जाके कहते हैं इस लड़के से शादी कर ली और मेरी शादी वैलिड है। तो जब शादी वैलिड नहीं है, आपका इलीगल माइग्रेंट है, तो आपको तो डिपोर्ट होना ही होगा, आपको तो जेल जाना ही होगा। ये जो आंसू।